हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मैं Renu Mathur, Mathur क्लासेस से आपके लिए आज न्यू वीडियो लेके आई हूँ। पिछले वीडियो में अपन ने देखा था कि मल्टीमीटर से डायोड की टेस्टिंग कैसे करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि भाई half wave rectifier कैसे काम करता है, पीसीबी क्या होती है, Bread Board क्या होता है, तो इनके बारे में आज मैं आपको बताऊंगी। आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। पूरी वीडियो को देख के लाइक करके कमेंट ज़रूर करें ताकि हमको पता चले कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। और अगर आप मेरे Channel से नए जुड़े हैं तो एक बार Channel को सब्सक्राइब करके ऑल बेल पर क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। तो चलते हैं अब नई वीडियो पे। प्रैक्टिकल हैंड वीडियो है। अभी बहुत सारे मेल आए थे कि मैडम प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम है तो आप प्रैक्टिकल की वीडियो कराइए। तो मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक्स के जो प्रैक्टिकल है वे वो मैं आपको करा रही हूँ, पर मोटर और जनरेटर वगैरह के प्रैक्टिकल स्टार्टर्स वगैरह के वो पॉसिबल नहीं होगा क्योंकि वो घर पे अवेलेबल नहीं होता है। तो आज अपन देखते हैं सबसे पहले तो कि भाई रेक्टिफायर क्या होता है। इसकी वीडियो पूरी आपको देखने के लिए Basic Electronics की वीडियो है, प्लेलिस्ट में आप जाके चेक करेंगे तो आपको उसमें Basic Electronics वाली वीडियोज़ में हाफ वेव, फुल वेव और ब्रिज रेक्टिफायर के बारे में आपको बताया हुआ है। फिर भी मैं वापस रिपीट कर देती हूँ, पूरी जानकारी के लिए आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको पूरा समझ में आएगा फॉरवर्ड बायस क्या होता है, रिवर्स बायस क्या होता है। तो आज अपन half wave rectifier का प्रैक्टिकल करेंगे और अपने पास सीआरओ भी अवेलेबल नहीं है तो वेवफॉर्म अपन नहीं देख सकते, परंतु मल्टीमीटर से अपन वोल्टेज ज़रूर देख सकते हैं कि भाई ये कितना वोल्ट आउटपुट दे रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो अपन ये देखते हैं कि डायोड का सिंबल ये होता है। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था डायोड का सिंबल ये है, इसमें ये पॉजिटिव सिरा एनोड होता है, नेगेटिव सिरा कैथोड होता है। और जो सिल्वर लाइन होती है, जो सिल्वर लाइन है ये क्या होती है, कैथोड होती है, ठीक है ना। तो ये डायोड्स का मैंने पहले ही बता दिया आपको। देखो सिल्वर लाइन सबको दिख रही है, जो सिल्वर लाइन होती है ये क्या होती है, कैथोड होता है, और पूरा पोर्शन ब्लैक वाला जो होता है वो एनोड होता है। डायग्राम में भी आप देख लो कि ये पूरा पोर्शन ब्लैक है, यहाँ पे भी ये पूरा ब्लैक है तो ये एनोड है, और जो सिल्वर लाइन चल रही है ये क्या है, कैथोड है। जो ये लाइन खड़ी है ये क्या है, कैथोड है। आप डायग्राम में ढंग से देख सकते हैं। और डायोड्स भी बहुत सारे पड़े हैं, अलग अलग रेंज के ये डायोड है हमारे पास, तो इनमें भी आपको सिल्वर लाइन नज़र आ रही है। जैसे ये छोटा डायोड है, डायोड की रेटिंग वन एन से स्टार्ट होती है, अलग अलग एम्पियर के होते हैं, अलग अलग रेटिंग के ये होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि भाई डायोड है जो एक दिशीय डिवाइस होती है। ये मैंने आपको बताया था कि यूनिडायरेक्शन डिवाइस है कि यानी कि एक ही दिशा में ये कार्य करती है, वापस रिवर्स दिशा में ये डायोड काम नहीं करता। तो आपके क्वेश्चन में आता है कि डायोड एक दिशीय डिवाइस है या द्विदिशीय डिवाइस है या क्या है, तो एक दिशीय डिवाइस है या यूनिडायरेक्शनल डिवाइस है। इसमें क्या है, विद्युत धारा का जो है एक ही दिशा में फ्लो होता है, उसको अपन फॉरवर्ड बायस भी कहते हैं। रिवर्स बायस में क्या करंट फ्लो नहीं होता। ये और ये डायोड क्या है कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए जो अपन सर्किट बनाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट, उसको अपन क्या कहते हैं, रेक्टिफायर कहते हैं या दिष्टकारी कहते हैं। दिष्टकारी किसे कहेंगे, वापस से देखते हैं। एसी को डीसी में परिवर्तित करने के लिए बनाया गया इलेक्ट्रॉनिक परिपथ दिष्टकारी या रेक्टिफायर कहलाता है। अब जो ये रेक्टिफायर है, ये चार प्रकार के सर्किट बनते हैं। एक हाफ वेव बनता है, फुल वेव बनता है, ब्रिज रेक्टिफायर बनता है और चौथा होता है और थ्री फेज रेक्टिफायर बनता है। तो अपन हाफ वेव, फुल वेव और ब्रिज रेक्टिफायर का प्रैक्टिकल अपन करेंगे। आज की वीडियो में अपन हाफ वेव रेक्टिफायर का प्रैक्टिकल करेंगे। ये तो आ गई बात डायोड की और रेक्टिफायर की। अब बात आती है अपन को प्रैक्टिकल करना है तो प्रैक्टिकल किस पे करना है। तो एक होती है पीसीबी और एक होता है Bread Board. देखो ये क्या कहलाती है, पीसीबी, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। ये आपको दिख रहा है शाइनिंग वाला पोर्शन ये, और इधर से अपन एसी सप्लाई देते हैं। तो ये क्या है, पीसीबी, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इसके अंदर यह शाइनिंग वाला पोर्शन है, इसको अपन नीचे रखते हैं और जो उल्टा साइड है इस पे अपन सर्किट बना के सोल्डरिंग करते हैं। जो पीसीबी बोर्ड है, देखो आप छोटे छोटे छेद दिख रहे हैं, आपको दिख रहे हैं ना, इसके अंदर अपन डायोड फंसा के अपन सोल्डरिंग करते हैं। सोल्डरिंग हमेशा जो शाइनिंग वाला पोर्शन है उस पर सोल्डरिंग होती है और जो प्लेन पोर्शन है इसके ऊपर सर्किट बनता है। तो इसको कहते हैं पीसीबी, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। क्या समझ में आ गई, पीसीबी, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इस पे अपन सोल्डरिंग करके काम करते हैं। अब आता है Bread Board. Bread Board यानी कि B R E A D bread, B O A R D board. ये Bread Board है, इसके अंदर अपन को क्या है कि सोल्डरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। इनमें जो छोटे छोटे छेद दिख रहे हैं आपको, देखो आपको दिख रहे हैं ना अच्छे से, इसमें लाइनें बनी हुई। तो इस इन छेद के अंदर अपन डालते हैं तो अंदर से ऑटोमेटिक ही कनेक्ट हो जाता है, इसमें अपन को सोल्डरिंग करने की ज़रूरत नहीं होती। इसके अंदर देखो यहाँ पे ये दो छेद दिख रहे हैं, यहाँ से अपन एसी सप्लाई, इनपुट सप्लाई यहाँ से अपन देते हैं। इनपुट सप्लाई देने के बाद सर्किट को इस पर पूरा सेट करते हैं।
अब जो सर्किट है अपन को ऐसे इसी लाइन में अपन को चलाना पड़ता है, एक ही लाइन को एक से पॉइंट से जोड़ना है। तो मैं भी आपको Bread Board पे ही हाफ वेव रेक्टिफायर का प्रैक्टिकल करके बताऊंगी, तो उसमें अपन को पता चलेगा कि वे कैसे करना है। देखो ये जो रो चल रही है इसी रो में एक ही लाइन में सर्किट बनता है। ऐसा नहीं है कि आपने एक कनेक्शन यहाँ कर दिया, एक कनेक्शन इस छेद में कर दिया, तो ऐसा नहीं बैठेगा। एक ही लाइन में आपको एक ही कनेक्शन करना पड़ेगा। किसी को जोड़ना है तो वो उसी में ही अपन को जोड़ना पड़ेगा। तो ये हो गया Bread Board. Bread Board में अपन को सोल्डरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। देखो आप Bread Board दिख रहा है, इसमें लाइन है सीरीज और पैरेलल में चल रही है, तो अपन को इसमें सोल्डरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। पीसीबी में प्रिंस इसका क्वेश्चन में आता है कि पीसीबी का पूरा नाम क्या है, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। देखो अब इसमें एक साइड में प्लेन है, एक साइड में शाइनिंग मार रहा है। देखो ये शाइनिंग मार रहा है ना, तो ये शाइनिंग जो पोर्शन करता है उसको अपन नीचे की साइड रखते हैं, यानी कि यहाँ पे अपन सोल्डरिंग करेंगे और इसके ऊपर अपन ट्रांसफार्मर रखेंगे, डायोड वगैरह इस छेद के अंदर डाल के नीचे सोल्डरिंग करके पूरा सर्किट बनाते हैं। तो ब्रे-, Bread Board पे अपन हाफ वेव कर लेते हैं और फुल वेव कर लेते हैं, और ब्रिज रेक्टिफायर है जो पीसीबी पे कर लेंगे। तो आपको दोनों बात समझ में आ जाएगी कि पीसीबी पे कैसे होता है और Bread Board पे कैसे होता है। तो अब अपन देखते हैं Bread Board और पीसीबी में तो डिफरेंस समझ में आ गया। अब रहता है ट्रांसफार्मर का। ट्रांसफार्मर अपन ये लेते हैं छोटा सा, इस पे देखो रेटिंग लिखी हुई है, इस पे रेटिंग लिखी हुई है आपकी बारह जीरो बारह दिख रहा है आपको, ये देखो बारह जीरो बारह दिखा हुआ है, मतलब सेंटर टेप ट्रांसफार्मर है। तो सेंटर टेप यानी कि इसमें अंदर तीन तार है। सेंटर टेप भी काम ले सकते हैं और सिंपल सा ट्रांसफार्मर भी अपन काम ले सकते हैं जिसमें दो आउटपुट हो। अब जो ट्रांसफार्मर है ये बारह जीरो बारह वोल्ट का है, मतलब कि ये तीन तार दिख रहे हैं, तो एक ग्रीन तार बारह वोल्ट का है, दूसरा वाला ग्रीन तार भी बारह वोल्ट का है। तो आउटपुट में आपको अगर दोनों कनेक्ट करते हैं तो आउटपुट में चौबीस वोल्ट आना चाहिए, और अगर अपन एक ही तार को यूज़ लेते हैं तो आउटपुट में बारह वोल्ट आना चाहिए। अब ये एसी को डीसी, ये तो इसमें जो लाल तार है ये एसी सप्लाई के होते हैं, इसको अपन लाल तार ट्रांसफार्मर में लाल तार होते हैं उसमें अपन एसी सप्लाई देते हैं और इधर से डायोड कनेक्ट करके डीसी सप्लाई को अपन आउटपुट में लेते हैं। तो अब अपन Bread Board Par Half Wave rectifier का सर्किट बनाते हैं। अब सबसे पहले अपन क्या करते हैं कि Bread Board लेते हैं। अपन को क्या चाहिए, सर्किट डायग्राम देखो, ये सर्किट डायग्राम दिया हुआ हाफ वेव रेक्टिफायर का। तो सबसे पहले जो भी प्रैक्टिकल अपन को करना है पहले अपन उसका सर्किट डायग्राम पेपर पे बनाते हैं। अब अपन ने ये half wave rectifier का सर्किट डायग्राम पेपर पे बना दिया है। सबसे पहले इसने क्या लगाया है, ट्रांसफार्मर लगाया है। कौन सा लगाया है, step down transformer. Step down यानी कि वोल्टेज, ज़्यादा वोल्टेज को कम करता है, तो अपन क्या करते हैं, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगाते हैं। तो ये जो ट्रांसफार्मर है अपने पास, ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। बारह जीरो बारह पे अपन सेंटर टैप ट्रांसफार्मर ले रहे हैं। इसमें हाफ वेव में सेंटर टैप ट्रांसफार्मर की कोई ज़रूरत नहीं होती है। फिर भी मैं आपको इसमें ये बता रही हूँ भाई अगर सेंटर टैप ट्रांसफार्मर भी अपने पास होता है तो अपन उसको भी यूज कर सकते हैं। ये देख लो, बारह जीरो बारह वोल्ट का सेंटर टैप ट्रांसफार्मर है अपने पास। अपन इसको पीसीबी पे करते हैं। सबसे पहले ये देखो ट्रांसफार्मर है, एसी सप्लाई के तार इधर है। ये ट्रांसफार्मर लिया, एसी सप्लाई मैंने आपको बताया था रेड वायर जो होते हैं एसी सप्लाई के होते हैं, तो अपन ने एसी सप्लाई इधर कर दी। अभी अपन कनेक्ट करेंगे तब एसी सप्लाई से इसको कनेक्ट कर लेंगे। फिर आता है ट्रांसफार्मर का आउटपुट। ये ट्रांसफार्मर का आउटपुट एक ये है, इसको अपन करना है डायोड के एनोड सिरे से। अब अपन ने लिया डायोड, ये ले लिया डायोड। अब जो सिल्वर लाइन है ये है कैथोड और ये है एनोड। तो डायोड इसको एनोड को सिरा इससे अपन ने कनेक्ट कर लिया। अब परंतु अब अगर पीसीबी पे करते तो इन दोनों को अपन सोल्डरिंग करते, परंतु जब Bread Board पे कर रहे हैं तो अपन को किसी को करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे अपन ने ये यहाँ पे डाल दिया डायोड छेद में, देखो इसको अच्छे अपन ने डायोड तो ये लगा दिया है। अब डायोड किससे कनेक्ट है, ट्रांसफार्मर के एक वायर से। तो डायोड अब इसमें Bread Board में क्या है कि अपन को कनेक्ट मतलब जोड़ना नहीं है, ना ही सोल्डरिंग करनी है। मैंने आपको बताया था ये जो लाइन चल रही है इसी के साथ साथ अपन को दूसरे छेद में डालेंगे तो ये इससे कनेक्ट हो जाएगा। देखो आपको दिख रहे हैं छेद, दिख रहे हैं ना। तो अब ये जो अपन इस वायर को, ट्रांसफार्मर का ये वायर है, ये वाला मुंह है, कौन सा है ये देख रहे हैं आप, ये वाला पॉजिटिव सिरा डायोड के एनोड से है, तो इसका पॉजिटिव सिरा डायोड के एनोड से अपन जोड़ देते हैं। ये देखो आपको दिख रहा है, ये एक ही लाइन में अपन ने जोड़ा है, डायोड तो यहाँ जोड़ा है और उसके जस्ट नीचे वाले में अपन ने ये इसका ट्रांसफार्मर का एक सिरा जोड़ा है, क्योंकि ये एक ही लाइन में सब मिले हुए होते हैं, तो अपन को इसमें सोल्डरिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। अब इसका डायो ट्रांसफार्मर का ये सिरा नेगेटिव डायोड है, डायोड के ने, इसे नेगेटिव सिरे से आगे तक जा रहा है। ये डायोड है, डायोड का ये कैथोड है, कैथोड से आगे एक अपन को आउटपुट के लिए तार जोड़ना है, तो अपन क्या करते हैं इसको आउटपुट के लिए यहाँ से जोड़ते हैं।
एक ही लाइन से अपन को जोड़ना है। तो इसके नीचे वाला जो छेद है उसमें अपन इसको डालेंगे। देख लिया आपने, एक ही लाइन में अपन को करना है, आगे के आगे पीछे कहीं नहीं जाना है। अब रहा ट्रांसफार्मर का दूसरा वाला हिस्सा। ये ट्रांसफार्मर का दूसरा वाला हिस्सा डायरेक्ट नेगेटिव से, तो डायरेक्ट इसको अपन नेगेटिव से या तो अपन मल्टीमीटर को यहाँ से भी कर सकते हैं या इसके अंदर डाल के दूसरा सिरा निकाल के भी अपन मल्टीमीटर से कर सकते हैं। तो अपन इसके सिरे को इसमें डाल देते हैं छेद में, कोई भी एक छेद में इसको अपन डाल देते हैं और इसका दूसरा सिरा है जो अपन आउटपुट के लिए ले लेते हैं। अगर अपन इसी की लाइन में अपन जोड़ देंगे तो ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा आगे पीछे अपन इसका आउटपुट लेते हैं। अब ये दो तार आउटपुट के हो गए हैं। अब यहाँ पे अपन को क्या मिलेगी, डीसी सप्लाई मिलेगी, क्योंकि ये ट्रांसफार्मर को अपन एसी सप्लाई से जोड़ेंगे। अभी मैं जोड़ के भी आपको बता रही हूँ। अब ट्रांसफार्मर को अपन एसी सप्लाई से जोड़ेंगे, एसी यहाँ से यहाँ पे तो 230 आएगा, पर 230 या 220 आएगा। फिर यहाँ से ये कन्वर्ट होके यहाँ डायोड लगा हुआ है, एक डायोड है, half wave rectifier है, तो अपन एक डायोड यूज में लेते हैं। तो एक डायोड है बारह जीरो बारह वोल्ट का है, तो अपन को आउटपुट क्या मिलेगी, 12 वोल्ट मिलेगी, क्योंकि अपन ने एक ही तार को कनेक्ट किया है। सेंटर टैप ट्रांसफार्मर है इसलिए अपन ने इसको ऐसे किया है। तो अब इसको अपन ने आउटपुट में अपन इस इन दोनों पे अपन मल्टीमीटर की नॉब लगा के अपन चेक करते हैं कितनी वोल्टेज आता है। अब अपन ने लेते हैं हम मल्टीमीटर। अब क्या लिया, मल्टीमीटर लिया। अब मल्टीमीटर में अपन को डीसी वोल्टेज चेक करना है, तो अपन डीसी वोल्टेज मल्टीमीटर में डीसी वोल्टेज कहाँ आया, यहाँ पे है यह डीसी वोल्टेज। अपन इसको 20 वोल्ट पे रख देते हैं, ठीक है ना। और फिर मल्टीमीटर की नॉब से अपन इसको चेक करते हैं। अब ये देखो मल्टीमीटर की नॉब प्लस वाली कहाँ रहेगी और माइनस वाली कहाँ रहेगी। ऊपर वाला सिरा कौन सा डायग्राम में प्लस का है, तो अपन इसको भी प्लस से जोड़ देते हैं, अपन ऐसे ही कर देते हैं। अगर अपने पास वो है, अब क्या है कि मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पे डीसी वोल्टेज पे अपन ने क्लिक कर दिया है। अब इसमें पॉजिटिव सिरे को रेड से जोड़ दिया है और नेगेटिव सिरे को माइनस से जोड़ दिया था। अब अपन एसी सप्लाई से ट्रांसफार्मर को कनेक्ट करते हैं। जब ट्रांसफार्मर को एसी सप्लाई से कनेक्ट करेंगे तो कितने 230 वोल्ट बताएगा और आउटपुट क्या होगा, बारह जीरो बारह वोल्ट का है, तो 12 वोल्ट के आसपास आपको दिखाएगा, ठीक है ना। तो अब अपन मल्टीमीटर में इसका वोल्टेज देखते हैं कि कितना वोल्टेज ये बताता है। और अगर इसकी वेवफॉर्म देखनी है तो वेवफॉर्म अपन सीआरओ पे देखते हैं। वेवफॉर्म सीआरओ पे देखने के लिए क्या करता है कि एसी वेवफॉर्म तो ये आती है, परंतु आउटपुट वेवफॉर्म ये आती है। ये क्या पल्सेटिंग होती रहती है। तो पल्सेटिंग को कम करने के लिए अपन क्या करते हैं, कैपे फिल्टर लगाते हैं। तो वो फिल्टर अपन नहीं लगा के अपन तो सिर्फ मल्टीमीटर से यही देख रहे हैं कि 12 वोल्ट आता है या नहीं आता है, क्योंकि 230 वोल्ट अपन सप्लाई देखो। अब मैंने ट्रांसफार्मर को एसी सप्लाई से कनेक्ट कर दिया है, ये देख रहे हैं आप, एसी सप्लाई से मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। अब अपन मल्टीमीटर में देखते हैं कि ये रीडिंग 12 के आसपास देता है या नहीं देता है। तो देखिए अब मैं इसको कनेक्ट कर रही हूँ एसी सप्लाई से, ये देखिए बारह के 12 वोल्ट के आसपास ये मल्टीमीटर आपको दिखा रहा है। तो यानी कि हाफ वेव रेक्टिफायर है, इसके अंदर जितना एसी वोल्टेज 230 वोल्ट को एक डायोड ट्रांसफर कर रहा है 12 वोल्ट में। तो ये आपके क्या हो गया, हाफ वेव रेक्टिफायर का Bread Board पर अपन ने प्रैक्टिकल कर लिया है। तो आप अच्छे से कनेक्शन देख लीजिए, ट्रांसफार्मर के जो रेड वायर है वो इनपुट से जुड़ेंगे और जो आउटपुट है उसको एक डायोड से जोड़ दिया है, एक डायोड से आउटपुट बाहर निकाल लिया, बाहर बाहर निकाल के मल्टीमीटर के पॉजिटिव से, तो ये मल्टीमीटर के पॉजिटिव से अपन ने जोड़ दिया है। और ट्रांसफार्मर का दूसरा हिस्सा, ट्रांसफार्मर का दूसरा हिस्सा आउटपुट नेगेटिव से, तो आउटपुट नेगेटिव से जोड़ दिया है। तो ये अपन ने 12 वोल्ट में कन्वर्ट कर दिया है। तो ट्रांसफार्मर क्या है, ट्रांसफार्मर 230 वोल्ट को डायोड लगा के 12 वोल्ट में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये क्या हो गया, हाफ वेव रेक्टिफायर हो गया। इसके अंदर एक ही डायोड अपन यूज कर रहे हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन फुल वेव रेक्टिफायर देखेंगे, वही Bread Board पे कैसे फुल वेव रेक्टिफायर होता है, और फिर अपन ब्रिज रेक्टिफायर सोल्डरिंग करके देख लेंगे, तो आपको सोल्डरिंग करना भी आ जाएगा और पीसीबी पे कैसे प्रैक्टिकल करते हैं वो भी आ जाएगा। और मेरे को बहुत 90% उम्मीद है कि आपके ब्रिज रेक्टिफायर या फुल वेव रेक्टिफायर एग्जाम में 90% चांसेज है आने के। और आपके ड्राइंग है तो ड्राइंग में भी पूरी Electrical ड्राइंग है, तो आप Electrical ड्राइंग है पूरी, मतलब कि सारे तरह के, तो starter, DC starter, AC 3.4 point, star delta starter, DOL starter, manual star delta starter, semi automatic और ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर, ये सारे स्टार्टर्स में से कोई एक स्टार्टर का एग्जाम में डायग्राम जरूर आएगा, वो भी आपके प्रैक्टिकल में भी स्टार्टर का आ सकता है और साथ साथ ड्राइंग में भी। थोड़ा सा ये ध्यान रखना कि जो प्रैक्टिकल के अंदर आता है वो ही ड्राइंग में आता है और जो ड्राइंग में आता है उसी में से करीब करीब प्रैक्टिकल में भी वही करीब करीब आता है। तो पर आपके तो पहले एग्जाम ड्राइंग का है, तो आपको मैं ये बता रही हूँ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के सारे तरह के तो स्टार्टर्स आप देख लो, डीसी और एसी स्टार्टर्स देख लो, एक अर्थिंग देख लो, पाइप अर्थिंग, प्लेट अर्थिंग में से कोई भी एक अर्थिंग आ सकती है और अर्थिंग के अलावा आपके लैंप में भी आ सकता है, मरकरी लैंप, वेपर लैंप, इनमें से भी कोई आपके एग्जाम में आ सकता है। तो अभी तक आपने मेरे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और पूरी वीडियो को आराम से देख के लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट करने से आपकी रिव्यू हमको पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है और आप पूरे वीडियो को देखते रहें ताकि आपको पता चले कि भाई प्रैक्टिकल एग्जाम में कौन-कौन से आ रहे हैं। आज अपन ने हाफ वेव रेक्टिफायर का प्रैक्टिकल किया है, नेक्स्ट वीडियो में अपन ने फुल वेव रेक्टिफायर और ब्रिज रेक्टिफायर का भी अपन वीडियो देखेंगे। तो नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।